हेलो फ्रेंड्स मैं स्युजंका सर्माद दिख्षाकेडमी मुंद्रा यूट्यूब चैनल में आपका फिर्शे स्वागत है सबसे पहले तुम्हें आपको बता दो अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप पहले से सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को टैप कर दीजिए ताकि हमारी कोई भी वीडियो आपके पास जल्दी से आ जाए आज हम आपको एक्सपेंश इसको आज हम ड्राइब करना आपको बताएंगे तो देखिए वई सबसे की पहले हम क्या करते हैं हम मान लेते हैं ठीक है लैट हमने मान लिया कि y is equal to x to power n आप देखो इसमें होता कि है कि इसके अंदर कुछ increase होता है डेल x तब y के अंदर डेल y इसके correspondence increase होता है ठीक है तो ह हम मान लेते हैं let del x be a small increment in x ठीक है आम क्या मान लेते हैं let del x in a small increment in x and del y ठीक है दा corresponding increment in y ठीक है अब इसके बाद क्या करते हैं हम दखो इसमें कर देते हैं y y में क्या हो गया del y ठीक है और इधर x के अंदर x plus del x ये power n ये del x increase हो ना उसकी वज़े से del y increase हो ये हमारी first equation मान लिए हमने ये second अब हम क्या करते है second में से first को subtract कर देते हैं तो हमारा हो जाएगा y plus del y minus y ठीक है और equal to x plus del x power n minus x to power n y से y कर गया इधर बच गया हमारा del y और इधर बच गया x plus del x world to power n minus x to power n अब हम क्या करते हैं इसमें से x to power n निकाल लेते हैं ठीक है हम common ले लेते हैं x to power n common ले लिए हमने तो यहाँ दोनों की x to power n है तो यहाँ पर बच गया अंदर one और प्लस यहाँ पर क्या बच गया del x और x की power n common लेते हैं नीचे चला गया और ऊपर n ऐसे गया ठीक है फिर minus यह तो यहाँ पर complete हो गया यह हमारा यहाँ पर complete हो गया और minus x to power n अलग हो गया ठीक है यह हो गया हमारा अब देखिए अब हम इसको expand करेंगे एक्सपेंड कैसे करेंगे binomial expansion का जो formula होता है देखो मैं इतर लिख देता हूं binomial expansion binomial expansion का कौन सा होता है formula जैसे one plus x value power n तो इसका formula होता है 1 प्लस N X प्लस N इंटू N-1 अपोन 2 फेक्टोरियल ठीक है अपोन X स्वेर sorry multiply X स्वेर फिर N इंटू N-1 और N-2 अपोन 3 फेक्टोरियल ठीक है और ऐसे चलता रहता है ठीक स्वेर यहाँ X Q तो इस तरह से चलता रहेगा यह expansion का formula हम यहाँ पर use करेंगे तो देखें वहीं कैसे हो जाएगा यह formula इधर हो गया हमारा del Y और इधर formula लगाने के बाद X to power N हमने इसमें से common ले रखा था फिर इसके उपर formula लगा है तो 1 हो गया फिर plus N फिर del X upon X फिर plus N फिर N-1 upon 2 factorial और X square की जाना क्या है हमारा del X upon X इसकी power 2 फिर third का अगर तुम्हें लिखना है तो लिख सकते हैं नहीं तो dot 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 लगा दे फिर यह complete होने के बाद minus X to power N यह हो गया अब इधर हमारा del Y इसको अंदर multiply कर देंगे फिर X to power N plus X to power N और minus 1 फिर into N फिर del X फिर plus same ऐसी X to power N minus 2 यह वाला और फिर into N into N minus 1 upon 2 factorial into del X square del X के निचे X square दा न वो उपर चला गया फिर ऐसी dot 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 और यह minus X to power N ठीक है अब देखें इस X to power N से यह X to power N कट जाएगा ठीक है यहां तक समझ में आया अब अगर आपको यहां तक समझ में आया तो del Y अब देखें del Y और del X हम दोनों साइड del X से डिवाइड कर देते है ठीक है क्योंकि हमें del Y upon del X निकलना है ठीक है तो दोनों साइड X से del X से डिवाइड करेंगे तो यह बाकी आगया अब हम क्या करते है limit लेते है limit del X 10 to 0 अगर limit del X 10 to 0 लेंगे तो देखो इसके निचे तो यह del X आएगा और इसके निचे यह आएगा इसमें से del X में से एक तो कट जाएगा यह square वाले से एक बचेगा तो यह term हो जाएगी हमारी 0 ठीक है न और इसके निचे वाला रह जाएगा N X to power N minus 1 del X upon del X del X से del X कट गया यानि हमारा expansion आगया N और X की power N minus 1 इस तरह से solve हो गया यह इसका expansion form है यह दोस्तों आठ नमबर का question आ सकता है टीक है graduation first year में और prealth में भी आ सकता है तो यह इसका expansion था आशा करता हूँ आपको अच्छे से समझ में आया होगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे आने वाले वीडियो के लिए bell icon को type कर दीजे ताकि हमारे जितने भी वीडियो हैं आपको सब के बारे में पता चलता रहे thank you दोस्तों